महिंद्रा नमस्कार मैं अंकित वर्मा आउजा आटो विकरंड महिंद्रा शोर्म से बात करना हूं इन दोर बहवर कुआ से आये सर मैं अपना एक मॉडल के बारे में बतता हूं आपको जैसे कि ट्रियो ओटो के नाम से जाना जाता है यह उसके बाद मैं स्पिट की बात करना सर मैं तो इसमें स्पिट आती ऑटा से पक लिए स्टेंक की सेटिंग तो इसमें अपना बुश्टिंग मोड भी दे रखा इसके अंदर उसके बाद मैं बात करूं सेटिंग की तो इसमें काफी अच्छी सारी कैसा तीन जाने बेट सकते इसके अंदर कंपनी पाशिंग तीन ही देती है इसके अंदर और मोडल महिंद्रा का सबसे टॉप वेरेंट है कीमत की बात करूं सर तो कीमत इसकी तीन लाग तीस हजार की कीमत इसकी और इसके बाद में इससे एक चोटा मोडल भी आता है उसकी बात करूं मैं अपना जो महिंद्रा के अंदर जाना जाता है कि एलफा मीनी के नाम से यह एलफा मीनी के नाम से आना जाता है इसमें डी इसको इसमें दे रखा है डी प्लस फॉर में दे रखा है इसमें यह चलती है एक चार्ज पर 80 किलोमेटर चलती है आट से दस घंटे इसको और इसके अंदर की बात करें राखा है डिथा चलती है और कीमत की शकर पाद इसमें चोटा और आता है जो कि लोड़ींन के लिए है मतलब FMCG वागरे यूज करते FMCG में यूज किया जा सकता इसको यह अलफा कार्गो के नाम से यह अलफा कार्गो में इसमें आएगी चार बैटरी का साथ में आएगी सर्या लेड एसिट बैटरी इसके अंदर इसके टॉप स्पीड रहेगी सर्व अपना 25 की टॉप स्पीड रहेगी चलेगी 8-10 गंटे बैटी चाजिंग टाइम रहेगा इसका लोडिंग केपिसिटी की बात करूँ तो इसमें 400 केजी तक में आप 400 केजी तक में आप रख सकते हैं और इसके बाद में किस से उपर मोडल आता है यह कंटेनर के नाम से जाना जाता है इसको भी FMCG वाल इसमें कीमत में दोई में बहुत डिफेंस आएगा यह अपना एक लाग 50,000 की यह जाए गी और यह 3 लाग बनवज यह कंटेनर के साथ में इसमें जो कि एक मोडल आता है हब बोडी में आता है जो कि हब बोडी में आता है हो पलगा 372,000 का और इसमें इक सि इसके तॉप स्पीड आईगी है। प्लस उसके बाद में 110-130 km की रेंज रहेगी इसकी साड़े तिन गंटा बैटरी चार्जिंग टाइम रहेगा इसका पैलोडिंग की बात करूं में तो पैलोडिंग में इसमें दे रखा है 600 kg तक में आप उसमें पैलोडिंग कर सकते हो और इधर यह अलफा कारगो की बात करू पैलोडिंग की तो इसमें 400 kg तक में आप पैलोडिंग कर सकते हो उसमें संपर कर सकते हैं देवास में भी आप हमारा डिलर है उसमें संपर कर सकते हैं